बड़ी खबर इस समय की जमुकश्मीर के पुंश और जोरी से सामने आ रही है यहाँ पर आपको बता दे चलें के पुंश और जोरी में इंटरनेट सर्विसिस को सस्पेंड कर दिया गया है जी हाँ यहाँ यह सबसे बड़ी अपडेट है जमुकश्मीर के पुंश और जोरी में जोकी जमुकश्मीर के दो जिले हैं यहाँ पर जोहाँ इंटरनेट सर्विसिस को पूरे तरीके से फिलाल के लिए सस्पेंड कर दिया गया वज़ा फिलाल यह बताई जा रही है कि जिस तरह से कल जोहाँ वो पहाड़ी कबीले को स्पी का दर्जा दिया गया और उसके बाद कहीं न कहीं सरकार कोई शक था कि कहीं न कहीं जो गुजर बकरवाल समधाय के लोग हैं वो जो हो सडकों पर ना आएं और कोई महौल जो हो खराब न हो जिसके चलते पुंच और राजोरी जिले की बात करें तो वहाँ पर पूरे तरीके से इंटरनेट सर्वेसिस को सस्पेंड कर दिया गया है और इस बात का लोगों को भी तब पता चला है जब लोग जो हो सुबह सुबह उठे और फोन पर वर्टसैप या फेस्बुक या फिर इंस्टाग्राम चलाने की कोशिश करने लगे तो वहाँ पर उनका इंटरनेट सर्वेसिस जो हो वहाँ पर पूरे तरीके से डौन जो हो वहाँ पर नजर आ रहे था कोई भी किसरा का सोशल मीडिया प्लाटफार्म को वह जो हो नहीं चला पार थे लेकिन ऐसे मैं आपको बता दे चलें कि पुन्श और अरजोरी से इस समय की ये सबसे बड़ी खबर है यहाँ पर इंटरनेट सर्वेसिस को पूरे तरीके से बंद कर दिया गया और जिसरे से कल ही जो हो दिली में बैठी बीजेपी की सरकार ने पाड़ी कबीले के लोगों को भी जो हो एस्टी का दर्जा दिया जो की काफी लंबी मांग थी पाड़ी कबीले के लोगों की और वो चाहते थे का हमें स्टी का दर्जा दिया जाना चाहिए लेकिन इसी के खिलाफ गुजर बकरवाल समुदाई के लोग लगातार ये प्रोटेस्ट कर रहे थे और ये कह रहे थे कि हमारे हाका हाकुक पर डाका डालने की कोशिश नहीं की जाए लेकिन ऐसे में सरकार द्वारा फिलाल जमकश्मीर क को पूरे तरीके से सिस्पेंट कर दिया गया है और आप लोग भी जुरूर बताईएगा अगर आप इस समया पुंच में माजूद है या फिर पुंच अरजोरी से तालूक रहे हैं और भार हैं तो इस वीडियो को देख रहे हैं तो जुरूर बताईएगा क्या वहाँ पर जोहाँ हों इंटरनेट सर्विसिज जोहाँ चल रही है या फिर नहीं चल रही हैं हलाकि ये सब नहीं बताईगे है कि आखिकर कब वहाँ पर इंटरनेट सर्विसिज को रिस्टोर के आएगा लेकिन ये इस समय की सबसे बड़ी अपडेट जमू ट्रब्यून आप तक सबस पहले पुछाने की कोशिश कर रहा है कि जमू कश्मीर के पुण्श और अराजोरी जिले में इंटरनेट सर्विसिस को पूरे तरीके से सस्पेंड कर दिया गया है और सस्पेंड करने की वज़ा फिलाल ये पता चल पाई है कि जिस तरह से कल पहड़ी कबीले के लोगों को दोलन कर रहे थे और ऐसे में काफी ज़दा तैनाती जोहाँ वो स्कूरिटी के जमू में यहाँ पर की गई थी ताकि कोई भी किस तरह का महोल जोहाँ खराब नहों लेकिन कल जिस तरह से इस बात का ऐलान किया गया है कि पहड़ी कबीले के लोगों को भी जोहाँ एस्टी क दरजा दिया गया है तो उसके बाद कहीने कहीं जमू कश्मीर में सुरक्षा के भी कड़े इंतजाम जोहाँ वो चप्पे चप्पे पर कर दिये गया है और इसी के साथ साथ मोवाईल इंटरनेट सर्विसिस को भी पुन्श और अरजोरी में फिलाल के तोर पर बंद किया ग तो अगर जरूरत पड़ी अगर कहीं पर भी कोई हालात खराब होते तो वहाँ पर अड्मिस्टिशन कोई भी किस तरह का कदम उठा सकती है लेकिन ऐसे में दमाम जो गुजरबकरवाल समधाई के लोग हैं वो कहीं न कहीं काफी जदा निराश है कि जनाब हमारा हक जोहाँ नहीं पड़ेगा फिलाल आप जनता अपने सुजाब जरूर दिजिएगा जिस तरह से पुन्शर अरजोरी में इस समय जोहाँ वो इंटरनेट सर्विसिस को पूरे तरीके से सस्पेंड कर दिया गया है और ताकि कोई भी किस तरह क्या हालात वहाँ पर खराब नहों लेकिन दूसरी बार ऐसा देखने को मिला है जब पुन्शर अरजोरी में वहाँ पर आर्मी की गाड़ी पर आत्रिकवादियों द्वरा हमला किये गया था उस दोरान भी इंटरनेट सर्विसिस को काफी देर तक के लिए सिस्पेंड रखा गया था लेकिन अब दबारा से जम कश्म आप जुरूर दिजिएगा के पाड़ी कबेले के लोगों को जो एस्टी का दर्जा दिया गया है उसको लेकर आप जनता का क्या कुछ कहना है और जो तमाम जो गुजरबकरवाल समदाए के लोग इसको लेकर नराज है उसको आप किस सरह से देखते हैं देखते हैं जमुट प्रबियों जहीं देखते हैं